दस लाख से लेकर पंद्रह लाख के रेंज में अगर आप एक अच्छी सेवन सीटर कार ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो खास मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। इस वीडियो के अंदर मैं उन पांच सेवन सीटर कारों के बारे में डिटेल में बात करूंगा जिनकी ऑन रोड कीमत आपको दस लाख से लेकर पंद्रह लाख के बीच में देखने को मिल जाएगी। इन कारों के साथ आपको काफी बेहतरीन कंफर्ट मिल जाएगा और ये कार्स आपको सबसे ज्यादा माइलेज देने वाली है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप आउट मत कर देना, एंड तक देखना। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आगे जाकर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना। फर्स्ट नंबर पर मैंने किया की करेंस को रखा है जो कि एक एम पी वी कार है और किया की करेंस आज के डेट में सिक्स सीटर और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन के साथ बिक रही है। तो इस कार के अंदर आपको सेवन सीटर वाला मॉडल भी देखने को मिल जाएगा। अगर आपको सिक्स सीटर वाला वर्जन लेना है तो वो भी आप इस कार का ले सकते हैं। इस कार का लुक काफी ज्यादा बेहतरीन रखा है। ये कार फ्रंट से दिखने में काफी ज्यादा बढ़िया लगती है। इसका साइड का प्रोफाइल भी दिखने में थोड़ा सा अट्रैक्टिव है और भाई इसका रियर का फीचा आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है। इस कार के इंटीरियर में कंफर्ट के हिसाब से आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। हालांकि इस कार के बेस मॉडल से ही आपको अच्छे खासे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। इस कार के अंदर आज के डेट में दो पेट्रोल और एक डीजल इंजन का ऑप्शन दिया जाता है, जिसके तहत आपको सोलह किलोमीटर पर लीटर से लेकर इक्कीस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मिल जाएगा। किया करेंस की एक्स शोरूम कीमत स्टार्ट होती है दस लाख पैंतालीस हजार रुपए से और टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत eighteen lakh ninety five thousand rupees तक चली जाती है। हालांकि दस लाख से लेकर पंद्रह लाख के रेंज में आप इस कार के पेट्रोल में चार वेरिएंट को खरीद सकते हैं और इसका डीजल में आप सिर्फ एक वेरिएंट को खरीद सकते हैं। यानी पंद्रह लाख के अंदर आपका बजट है तो उस केस में आप पेट्रोल में चार वेरिएंट को खरीद सकते हैं, आपको चार ऑप्शंस मिल जाएंगे वहां पर और डीजल में आपको सिर्फ एक ही वेरिएंट मिल जाएगा। पेट्रोल में आप किया करेंस का प्रीमियम मॉडल खरीद सकते हैं जो कि आता है I am T transmission के साथ, जहां पर आपको क्लच का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और इस मॉडल की एक्स शोरूम कीमत eleven lakh ninety nine thousand rupees रखी गई है और सेम मॉडल की ऑन रोड कीमत fourteen lakh eleven thousand rupees तक चली जाती है। यानी फोर्टीन लाख रुपीज के ऊपर आपको थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। अगर आपका बजट इससे भी थोड़ा सा ज्यादा है तो आप इसके ऊपर प्रेस्टीज वेरिएंट खरीद सकते हैं जिसके अंदर आपको थोड़े से एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे। लेकिन किया करेंस के अंदर आपको डीजल इंजन लेना है तो आप इसके बेस मॉडल को खरीद सकते हैं। डीजल इंजन के साथ भी आपको I am T transmission का ऑप्शन मिल जाएगा और इस मॉडल को खरीदने के लिए आपको twelve lakh sixty four thousand rupees देने पड़ेंगे एक्स शोरूम प्राइस के तौर पर और इसी मॉडल की ऑन रोड कीमत fifteen lakh twelve thousand rupees तक चली जाती है। किया करेंस के ऊपर आपको तीन महीनों से लेकर छह महीने का वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा। सेकंड पोजीशन पर मैंने महिंद्रा की बोलेरो और बोलेरो नियो को रखा है और पंद्रह लाख के रेंज में आप इन दोनों ही कारों का बेस मॉडल भी खरीद सकते हैं और आपको टॉप मॉडल भी आराम से मिल जाएगा। तो इस प्राइस रेंज में आपको इन दोनों ही कारों के बहुत सारे वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे। हालांकि यहाँ पर बोलेरो के अंदर आपको थोड़े से कम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे as compare to Bolero Neo. लेकिन अगर आपको एक थोड़ी सी अलग कार चाहिए, आपको महिंद्रा का ही प्रोडक्ट लेना है तो आप बोलेरो नियो प्लस के लिए वेट कर सकते हैं। ये बोलेरो नाम की थर्ड कार होने वाली है इंडिया में। इसको अगले एक दो महीनों के अंदर इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च किया जाएगा।
अगर आपको बोलेरो और बोलेरो नियो नहीं चाहिए तो उस केस में आप इस कार के लिए वेट कर सकते हैं। हालांकि इस कार की कीमत आपको थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, लेकिन वहां पर आपको फीचर्स एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं, लुक आपको अच्छा खासा मिल जाएगा और वो कार इन दोनों कारों के मुकाबले थोड़ी सी बड़ी होने वाली है, तो वो एक डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन आज के डेट में बोलेरो और बोलेरो नियो के अंदर सिर्फ डीजल इंजन का ऑप्शन दिया जाता है, जिसके तहत आपको पंद्रह किलोमीटर पर लीटर से लेकर अठारह किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको बोलेरो लेनी है तो बोलेरो के अंदर आपको तीन वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे। वही बोलेरो नियो लगभग पांच अलग वेरिएंट के साथ आ जाती है। बोलेरो नियो की एक्स शोरूम कीमत स्टार्ट होती है nine lakh sixty three thousand rupees से और इसके टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत twelve lakh fourteen thousand rupees तक चली जाती है। और बोलेरो नियो का आप टॉप मॉडल भी खरीद सकते हैं। टॉप मॉडल को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे fourteen lakh fifty two thousand rupees on road price के तौर पर। तो इस प्राइस रेंज में आपको बोलेरो नियो का टॉप मॉडल मिल जाएगा। अगर आपका बजट इतना भी ज़्यादा नहीं है तो उस केस में आप नीचे वाले मॉडल को कंसिडर कर सकते हैं। बोलेरो की एक्स शोरूम कीमत स्टार्ट होती है nine lakh seventy eight thousand rupees से और इसके टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत ten lakh seventy nine thousand rupees तक चली जाती है। इसका भी टॉप मॉडल आप खरीद सकते हैं और इसके टॉप मॉडल को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे twelve lakh ninety three thousand rupees. तो यहाँ पर दोनों ही मॉडल के प्राइसेस मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपका बजट ज़्यादा नहीं है तो उस केस में आप इन दोनों ही कारों का बेस मॉडल या फिर सेकेंड बेस मॉडल खरीद सकते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप इनके टॉप वेरिएंट के बारे में भी सोच सकते हैं या फिर इस लिस्ट के आप बाकी कारों के बारे में भी सोच सकते हैं। दोनों ही कारों के ऊपर आपको इतना भी ज़्यादा वेटिंग पीरियड देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि कुछ सिटीज में लगभग दो महीनों का वेटिंग पीरियड आपको इन दोनों कारों के ऊपर देखने को मिल सकता है। तीसरे नंबर पर मैंने महिंद्रा की मरेजो को रखा है। हालांकि इस कार को रखने का एक सिंपल रीजन है, अगर आपको इस प्राइस रेंज में ज्यादा कंफर्ट चाहिए तो ये कार आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन साबित हो सकती है। हालांकि इस कार का लुक आपको थोड़ा सा अजीब देखने को मिल जाएगा, फीचर्स आपको थोड़े से कम मिलने वाले हैं, लेकिन कंफर्ट के हिसाब से इस कार के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। अगर आप टेस्ट ड्राइव लेने की सोच रहे हो तो आप इस कार की टेस्ट ड्राइव जरूर लेना, तब जाकर आपको इस कार के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, यानी प्रैक्टिकल चीज़ें आपको आराम से पता चल जाएगी। हालांकि इस कार के अंदर आपको कंफर्ट नेक्स्ट लेवल देखने को मिल जाएगा। कंफर्ट के हिसाब से इस कार को मैंने इस लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया है। आज के डेट में इस कार के अंदर आपको सिर्फ डीजल इंजन का ऑप्शन मिल जाएगा और इस कार की एक्स शोरूम कीमत thirteen lakh seventy one thousand rupees से शुरू होकर sixteen lakh three thousand rupees तक चली जाती है। आप मरेजो का बेस मॉडल भी खरीद सकते हैं, लेकिन बेस मॉडल को खरीदने के लिए आपको आपका बजट थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। इसके बेस मॉडल को खरीदने के लिए आपको sixteen lakh thirty seven thousand rupees देने पड़ेंगे, यानी सोलह लाख रुपए के ऊपर आपको मरेजो का बेस मॉडल मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको सिर्फ कंफर्ट चाहिए तो उस केस में आप इस कार के बारे में सोच सकते हैं। अगर आपको फीचर चाहिए, अच्छी दिखने वाली कार चाहिए तो उस केस में आप किया करेंस के बारे में भी सोच सकते हैं। तो यहाँ पर प्राइसिंग आपके सामने है। इस कार के ऊपर आपको ना के बराबर वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा, लेकिन कुछ सिटीज में एक महीने से लेकर आपको दो महीने का वेटिंग पीरियड देखने को मिल सकता है। फोर्थ नंबर पर मैंने सबकी फेवरेट अर्टिगा को रखा है, जो कि इंडियन मार्केट में काफी ज्यादा बिकती है और पिछले कुछ महीनों से इस कार का सेल आपको काफी कम देखने को मिल जाएगा।
हालांकि इस कार की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और इस कार के ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में अर्टिगा के अंदर एक पेट्रोल और एक सीएनजी किट का ऑप्शन दिया जाता है और ये कार पेट्रोल इंजन के साथ लगभग बीस किलोमीटर पर लीटर से लेकर इक्कीस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज दे देती है। लेकिन सीएनजी किट के साथ आपको मिलेगा छब्बीस पॉइंट ग्यारह किलोमीटर पर केजी का माइलेज, जो कि अच्छा खासा माना जाता है। लेकिन सीएनजी मॉडल को खरीदने के लिए आपको लगभग एक साल का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि सीएनजी मॉडल की भी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और इस कार की एक्स शोरूम कीमत eight lakh sixty four thousand rupees से शुरू होती है और टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत twelve lakh seventy nine thousand rupees तक चली जाती है। और पंद्रह लाख के बजट में आप अर्टिगा का बेस मॉडल भी खरीद सकते हैं और इसका टॉप मॉडल भी आपको आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पर प्राइसिंग के हिसाब से आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस भी आ जाएंगे। हालांकि पंद्रह लाख के अंदर आपको सीएनजी मॉडल भी मिल जाएगा आराम से। अर्टिगा के बेस मॉडल को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे दस लाख रुपए ऑन रोड प्राइस के तौर पर, ये चीज़ मैंने आपको बताई है। वही अगर आपको अर्टिगा का पेट्रोल में टॉप मॉडल खरीदना है तो आपको फिफ्टीन लाख रुपीज़ देने पड़ेंगे ऑन रोड प्राइस के तौर पर। और इसके we x आई और जेड एक्स आई मॉडल के अंदर सीएनजी किट ऑफर किया जाता है। We x I model को खरीदने के लिए आपको twelve lakh twenty one thousand rupees देने पड़ेंगे ऑन रोड प्राइस के तौर पर। वही जेड एक्स आई मॉडल को खरीदने के लिए आपको thirteen lakh forty four thousand rupees देने पड़ेंगे। तो यहाँ पर फोर्टीन लाख के अंदर आपको अर्टिगा का सीएनजी मॉडल आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पर अर्टिगा के प्राइसेस आपके सामने है, लेकिन इस कार के नॉर्मल वेरिएंट के ऊपर आपको तीन महीनों से लेकर छह महीने का वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा। और जिन वेरिएंट की डिमांड काफी ज्यादा है उन वेरिएंट्स के ऊपर लगभग दस महीनों से लेकर बारह महीनों का वेटिंग पीरियड आपको देखने को मिल जाएगा। वैसे अर्टिगा कार आपको कैसे लगती है कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। आखिरी नंबर पर मैंने स्कॉर्पियो एन और स्कॉर्पियो का क्लासिक मॉडल रखा है। हालांकि इन दोनों ही कारों को खरीदने के लिए आपको आपका बजट थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। इसके अलावा आपको इंतजार भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। स्कॉर्पियो के क्लासिक मॉडल के अंदर सिर्फ डीजल इंजन दिया जाता है, लेकिन स्कॉर्पियो एन के अंदर आपको पेट्रोल इंजन का ऑप्शन मिलेगा। ये कार डीजल इंजन के साथ भी आ जाती है और इस कार के अंदर आपको फोर बाय फोर का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर स्कॉर्पियो एन के अंदर आपको काफी ज्यादा ऑप्शंस मिल जाएंगे। स्कॉर्पियो के क्लासिक मॉडल की एक्स शोरूम कीमत थर्टीन लाख रुपीज से शुरू होती है और टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत sixteen lakh eighty one thousand rupees तक चली जाती है। हालांकि इसका बेस मॉडल भी आप खरीद सकते हैं और बेस मॉडल को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे fifteen lakh seventy two thousand rupees. ये मैंने ऑन रोड प्राइस आपको बताई है। यहाँ पर आपको पंद्रह लाख से ऊपर थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे, तब जाकर आपको स्कॉर्पियो के क्लासिक मॉडल का बेस मॉडल आराम से मिल जाएगा। लेकिन स्कॉर्पियो एन की एक्स शोरूम कीमत स्टार्ट होती है thirteen lakh five thousand rupees से और टॉप मॉडल की एक्स शोरूम कीमत twenty four lakh fifty one thousand rupees तक चली जाती है। और स्कॉर्पियो एन का आप बेस मॉडल भी खरीद सकते हैं पेट्रोल इंजन के साथ, जो कि है जेड टू वेरिएंट। और इस मॉडल को खरीदने के लिए आपको साढ़े पंद्रह लाख रुपए देने पड़ेंगे। ये मैंने ऑन रोड प्राइस के तौर पर आपको बताई है। तो यहाँ पर स्कॉर्पियो एन और क्लासिक मॉडल के प्राइसेस आपके सामने है और दोनों ही कारों के ऊपर आपको अच्छा खासा वेटिंग पीरियड देखने को मिल जाएगा।
क्लासिक मॉडल के ऊपर लगभग छह महीने का वेटिंग पीरियड चल रहा है, लेकिन जो स्कॉर्पियो एन है इस कार के ऊपर आपको दो साल तक वेट करना पड़ सकता है। तो ये पांच सेवन सीटर कार्स थी जो कि आप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ कारों के अंदर ज़्यादा माइलेज मिल जाएगा, कुछ कार्स काफ़ी कंफर्ट प्रोवाइड करती है, कुछ कारों का लुक काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है और कुछ कार्स ऐसे भी है जिनके लिए आपको दो साल तक वेट करना पड़ सकता है। तो इन पांच कारों में से आपको कौन सी कार सबसे अच्छी लगती है कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए अब भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना।